नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. वैसे तो ज्योतिष में 9 ग्रहों की बात की जाती है, 9 ग्रहों की चर्चा होती है, लेकिन ज्योतिष में जो नए शोध हुए, नए रिसर्च हुए, उससे 3 ग्रह और आ गए, यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो। और इन तीनों ग्रहों की भी ज्योतिष में महिमा बढ़ गई, इनका महत्व बढ़ गया। तो आज हम इन्हीं 3 अनोखे ग्रहों में से एक ग्रह की बात करेंगे जिसका नाम है प्लूटो। आखिर प्लूटो कौन है, इसका महत्व क्या है, इसकी महिमा क्या है और ये हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करता है, आज इस बात को जानने की कोशिश करेंगे। चाल चक्र में क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे प्लूटो के रहस्य के बारे में, प्लूटो का जीवन पर प्रभाव कैसा पड़ता है और अगर प्लूटो जीवन में खराब परिणाम दे रहा है तो क्या उपाय करें, इसको जानने की कोशिश करेंगे। आज पापांकुशा एकादशी है और प्लूटो पर चर्चा करने के पहले मैं आपको याद दिला दूं कि आज के दिन अगर आप भगवान से प्रार्थना करते हैं, खास तौर से भगवत गीता का पाठ करते हैं, भगवत गीता के 11वें अध्याय का पाठ करते हैं और अपने पापों को समाप्त करने के लिए प्रार्थना करते हैं, तो निश्चित रूप से आपके पापों का नाश होगा, आपके पाप समाप्त होंगे और आपके ही नहीं, आपसे जुड़े हुए तमाम लोगों को अपने पापों से मुक्ति मिलेगी। सबसे पहले जानते हैं कि प्लूटो कौन है और प्लूटो की विशेषता क्या है। देखिए, जो प्लूटो है ना, ये भी हमारे सौर मंडल का ही एक प्लेनेट है, एक ग्रह है। ऐसा नहीं है कि ये कहीं और से प्रकट हो गया है, हमारे सौर मंडल में ही पाया जाता है। पहले प्लूटो को ज्योतिष की गणनाओं में शामिल नहीं करते थे, लेकिन अब इसको ज्योतिष में महत्वपूर्ण स्थान मिल गया है। ज्योतिष की गणनाओं में प्लूटो का स्थान भी जरूर रहता है। ज्योतिष में इसका हिंदी नाम इस्तेमाल करते हैं और वो नाम है यम। प्लूटो की खासियत क्या है? प्लूटो के अंदर जो खास बात है ना, इसके अंदर बुध और शनि दोनों का मिश्रित प्रभाव है। इसके अंदर बुध भी है और इसके अंदर शनि भी है। तो जो बुध के गुण या अवगुण हैं वो भी प्लूटो के पास हैं और जो शनि के गुण या अवगुण हैं वो भी प्लूटो के पास हैं।
ये जो प्लूटो है ये तकनीक से, संचार से और उच्चतर आध्यात्म से संबंध रखता है। टेक्नोलॉजी से, कम्युनिकेशन से और स्पिरिचुअलिटी से संबंध रखता है। कोई व्यक्ति टेक्नोलॉजी में, कम्युनिकेशन के मामले में या आध्यात्म के मामले में कितना सफल होगा, ये बात प्लूटो बताता है। प्लूटो एक बड़ा महत्वपूर्ण प्लेनेट है इस सारे मामले में। अब ये समझने की कोशिश करते हैं कि प्लूटो जीवन के किस किस भाग को प्रभावित करता है, किस किस इलाके पे असर डालता है। देखिए, दुनिया की जो सारी टेक्नोलॉजी है ना, चाहे वो मोबाइल फोन हो, चाहे वो एलईडी लाइट हो, दुनिया की सारी टेक्नोलॉजी ये प्लूटो के पास ही है, ये प्लूटो के पास ही रहती है। रहस्यमयी किरणों का संबंध भी प्लूटो से है। जो तमाम रेज की बात की जाती है, अल्फा, बीटा, गामा, तमाम तरह की जो रेज का इस्तेमाल होता है, रिमोट कंट्रोल से जो रेज निकलती है या ओजोन किरणों के क्षय की वजह से जो किरणें आती हैं, ये जो तमाम रहस्यमयी किरणें हैं, इन सब का संबंध भी प्लूटो से है। जीवन के रहस्यों को सुलझाने वाला जो ग्रह है ये भी प्लूटो है। ये आपके जीवन के उन तमाम बातों को बता सकता है जिसके बारे में आपके सिवा कोई नहीं जानता। प्लूटो अगर अच्छा है तो व्यक्ति को आध्यात्मिक और भौतिक दोनों ही तकनीकों में, दोनों ही मामलों में सफलता देता है। व्यक्ति भौतिक रूप से सफल होता है, धनवान होता है और आध्यात्मिक रूप से भी काफी तरक्की करता है अगर kundli में प्लूटो अच्छा होता है, बढ़िया होता है तो। और कभी-कभी ऐसा भी देखा गया है कि अगर प्लूटो का ज्यादा प्रभाव हो तो व्यक्ति कम उम्र में ही ईश्वर की तरफ जाना शुरू कर देता है या ईश्वर प्राप्ति का प्रयास करना शुरू कर देता है। अब ये जानते हैं कि kundli के अलग-अलग खानों में जब प्लूटो बैठता है या रहता है तो उसके प्रभाव क्या हैं, उसका इफेक्ट क्या है। देखिए, प्लूटो अगर प्रथम भाव में हो kundli के, यानी लग्न में हो, तो व्यक्ति साहसी होता है, व्यक्ति के पास इच्छा शक्ति होती है। लेकिन यहां पर अगर आप गलत रास्ते पर चलना शुरू कर देंगे, गलत काम करेंगे, तो इसके परिणाम आपको तुरंत भुगतने होंगे और इसके परिणाम आपके लिए गंभीर होंगे।
kundli के दूसरे खाने में यानी दूसरे भाव में अगर प्लूटो हो तो इसकी वजह से धन के लिए समस्या पैदा होती है। यहां पर आपको योग्यता का फायदा हो सकता है, आपकी मुश्किलें कम हो सकती हैं, लेकिन वो तभी होंगी जब आपको कोई सही सलाह देने वाला व्यक्ति मिल जाए। यानी दूसरे खाने में प्लूटो हो तो एक अच्छे सलाहकार के मिलने से फायदा होता है।